दोस्तों नमस्कार, मैं हिमांशु शर्मा आप सभी का हार्दिक हार्दिक अभिनंदन करता हूं। आज हम बात करेंगे शुक्रदेव के उपाय के संदर्भ में। उपाय नहीं, महा उपाय, अद्भुत उपाय। मैं इन उपायों को अद्भुत उपाय क्यों बोल रहा हूं? देखिए, जब हमारे पास कुंडली आती है तो हमें सबसे पहले यह देखना होता है कि वह ग्रह कुंडली में किस भाव का मालिक है, वह ग्रह कुंडली में किस भाव में बैठे हैं, उनके ऊपर कितने शुभ और अशुभ ग्रहों की दृष्टि है। उसके अनुसार हम एक ऐसा उपाय निकालते हैं जिससे संबंधित व्यक्ति का काम बन जाए, वह जिस काम से हमारे पास आया हुआ है। लेकिन आज जो मैं आपको उपाय बताने जा रहा हूं उसके लिए आपको कतई देखने की जरूरत नहीं है कि शुक्रदेव आपके कुंडली में कारक हैं कि अकारक हैं, कुंडली के किस भाव में बैठे हैं, कैसे ग्रहों से दृष्ट हैं, डिग्री वाइज कमजोर हैं कि मजबूत हैं, आपको कुछ भी देखने की जरूरत नहीं है। यदि आपको शुक्रदेव से संबंधित अच्छे परिणाम चाहिए तो आज जो मैं उपाय बताने जा रहा हूं इसमें से जो आपको उचित लगे, जो आपको आसान लगे, आप उन उपायों को कर सकते हैं। शुक्रदेव को अच्छा करने की हमें जरूरत क्यों होती है? नैसर्गिक रूप से यदि मैं काल पुरुष की कुंडली के अनुसार बात करूं तो दूसरे और सातवें भाव के मालिक होते हैं शुक्रदेव। दूसरा भाव हमारे सुंदरता को दिखाता है, नेत्र को दिखाता है, परिवार को दिखाता है। सातवां भाव हमारे गुप्त अंग को दिखाता है, विवाह को दिखाता है। पुरुषों के लिए तो शुक्रदेव स्पेशली विवाह के कारक है। और इस कलयुग में हम जहां दिन का अपना आठ घंटा दस घंटा मेहनत करते हैं पैसे कमाने के लिए, पैसे क्यों कमाते हैं? भौतिक संसाधनों को उपलब्ध करने के लिए, अपने आप के लिए। और उन भौतिक संसाधनों का सीधा संबंध शुक्रदेव के पास है। हमारे लाइफ के लग्जरियस का सीधा संबंध शुक्रदेव के पास है। तो चलिए हम आज का कार्यक्रम प्रारंभ करते हैं और देखते हैं महा उपाय। नंबर एक, यदि आपको शुक्रदेव से संबंधित अच्छे रिजल्ट चाहिए, अच्छे परिणाम चाहिए, तो नंबर एक, मां लक्ष्मी की पूजा करना प्रारंभ कर दीजिए। मां लक्ष्मी का और शुक्रदेव का आपस में सीधा संबंध है। नंबर दो, प्रतिदिन अपने भोजन, जब आपके आपके लिए जब भोजन बनता है तो उसमें से एक रोटी गौवंश के लिए अवश्य निकालिए। एक रोटी गौवंश के लिए अवश्य निकालना है, आजीवन इस कार्य को करना है। किसी भी स्थिति में हमें इस कार्य को बंद नहीं करना है।
ठीक है। तीसरा उपाय, शादीशुदा जो महिलाएं हैं, विवाहित जो महिलाएं हैं, उन्हें सौभाग्य की वस्तुएं दें। वस्तु छह प्रकार की होनी चाहिए। छह प्रकार आप कोई सा भी अपने मनपसंद के अनुसार रख सकते हैं। चूड़ी, सिंदूर, आलता, पाँव में वो लगाते हैं ना लाल कलर का नीचे एड़ी के पास, हमारे छत्तीसगढ़ में, मैं बेसिकली bilaspur से हूँ, हमारे छत्तीसगढ़ में हम लोग उसे आलता कहते हैं। ठीक है। तीसरा सामान ब्लाउज पीस हो गया, साड़ी हो गया, डियो, परफ्यूम, इस प्रकार से कोई भी छह चीज़ें, हेयर पिन, महिलाओं के सजने से संबंधित किसी भी प्रकार की छह चीज़ें, लेकिन उसमें दो चीज़ें अनिवार्यता होनी चाहिए। नंबर एक चूड़ी, नंबर दो सिंदूर। चूड़ी और सिंदूर, यह दो आइटम जरूर रखिएगा। बाकी चार आइटम आप अपने हिसाब से महिलाओं के सजने संवरने के लिए जिन चीज़ों की ज़रूरत पड़ती है, और वह चीज़ जो आपके बजट में आ जाए, आपके ऊपर बहुत ज़्यादा आर्थिक रूप से बोझ ना पड़े, उसके हिसाब से आप रख सकते हैं। चूड़ी और सिंदूर, यह दो चीज़ों को मैं कंपलसरी बोल रहा हूँ। असल में जब कोई स्त्री चूड़ी पहनी हुई होती है, जब उसके मांग में सिंदूर रहता है तो हमें दूर से ही यह समझ आ जाता है वह विवाहित है। इसलिए यह दो आइटम को आपको किसी भी स्थिति में नहीं खिसकाना है। बाकी चार आइटम आप अपने आर्थिक स्थिति को देखते हुए पसंद कर सकते हैं, लेकिन इस एक चीज़ का छोटा सा ध्यान रखिएगा, आप महिलाओं को जो सौभाग्य का सामान दें, जो भी आप छह वस्तुएं फाइनल करें, वह उसी स्तर का दीजिएगा जैसा आप स्वयं उपयोग करते हैं। कभी भी हमें ऐसी चीज़ें दान नहीं करनी है जो आप खुद नहीं पहन सकते, खुद अपने लिए उपयोग नहीं कर सकते और आप उसे आप उस स्त्री को दान करते हैं। इस एक चीज़ का बिल्कुल विशेष ध्यान रखें। महंगी चीज़ें मत लीजिए ना, आप साड़ी मत लीजिए, साड़ी महंगी चीज़, अरे हेयर पिन तो ले सकते हैं, हेयर पिन तो बहुत महंगी चीज़ नहीं है, लेकिन उस हेयर पिन को भी उसी स्तर का देवें जिस स्तर का आप स्वयं उपयोग करते हैं। ठीक है, चलिए अब हम अगला उपाय देखते हैं। शिव मंदिर जाएं, ऐसा शिव मंदिर जहां साथ में मां पार्वती भी हो। कुछ जगहों में अर्धनारीश्वर शिव मंदिर भी होता है, जिसमें आधा अंग प्रभु शंकर जी का होता है और आधा मैया का, माँ पार्वती का। और वहाँ शुक्रवार के दिन गुलाब अवश्य चढ़ाएं। गुलाब का खुशबू से और गुलाब का शुक्र से सीधा संबंध है, ठीक है, और खुशबू का भी शुक्र देव के साथ सीधा संबंध है। यह एक अद्भुत उपाय है।
यदि आप पुरुष हैं और आप विवाहित हैं तो अपने पत्नी के साथ हर हमेशा बहुत ही बढ़िया व्यवहार करें। पुरुषों के लिए उनकी पत्नियां, उसकी स्त्री शुक्रदेव को खुश करने का सीधा सीधा संबंध रखते हैं। यदि आप अपने वाइफ के साथ अच्छे से बात करेंगे, यदि आप उनके साथ अच्छा व्यवहार करेंगे तो शुक्रदेव स्वयं आपके अच्छे हो जाएंगे और वो आपको हर तरीके की खुशियां देने लगेंगे। अब हम आ जाते हैं हमारे अगले उपाय में। वास्तुशास्त्र के अनुसार दक्षिण पूर्व का जो कोना है, साउथ ईस्ट का जो कॉर्नर है, जहां पर दक्षिण दिशा और पूर्व दिशा आकर मिलती है, उसे कहा जाता है अग्निकोण, आग्नेय दिशा। वह दिशा का शुक्रदेव के साथ सीधे सीधे संबंध है। हमें हमारा किचन, हमारे घर का किचन दक्षिण पूर्व में ही होना चाहिए, आग्नेय कोण में ही होना चाहिए। यदि आपके घर का किचन वहाँ पर है तब तो बहुत ही अच्छी बात है, लेकिन यदि वहाँ पर आपका किचन नहीं है तो प्रतिदिन एक दीप आप साउथ ईस्ट कॉर्नर में अवश्य जलाएं। एक दिया साउथ ईस्ट कॉर्नर में अपने घर के या उस पूरे हिस्से में जहां आपको उचित लगे, यह एक काम आप अवश्य करें। ठीक है दोस्तों, चलिए फिर आज के कार्यक्रम को हम लोग यहीं पर समाप्त करते हैं। अगले कार्यक्रम में मैं फिर एक नए विषय के साथ आपकी सेवा में हाजिर होऊंगा। आज के लिए दोस्तों नमस्कार।